नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 13 अगस्त 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की 20 सबसे बड़ी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश की किस ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं या अदर स्टेट से। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो ताज़ा खबर Breaking News है कि हिमाचल बाहरी राज्यों से आने वालों को आज से कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट या वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र अनिवार्य है। तो हिमाचल प्रदेश में बाहरी राज्यों से हिमाचल प्रदेश आने वालों को शुक्रवार से जो है कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट या वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने का प्रमाण पत्र दिखाना अनिवार्य होगा। बसें भी पचास फीसदी ऑक्यूपेंसी के साथ दौड़ेंगी। कैबिनेट बैठक में फैसले के बाद शुक्रवार से यह व्यवस्था लागू होगी। पंद्रह अगस्त के बाद भीड़ को लेकर भी सख्ती की जा सकती है। उल्लेखनीय है कि बाहरी राज्यों से आने वालों के लिए जो है आपदा प्रबंधन की ओर से जारी आदेशों के मुताबिक बहत्तर घंटों की आरटीपीसीआर कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट, 24 घंटे के भीतर की रैपिड एंटीजन टेस्ट रिपोर्ट या कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने का प्रमाण पत्र दिखाना अनिवार्य किया गया है। अगली न्यूज़ आपकी किन्नौर बचाव अभियान का नया प्लान तैयार, शिमला से पहुंचे खोजी कुत्ते मशीनों को पहुंचाने के लिए बना रहे सड़क। तो देख सकते हैं आप तस्वीरें। तो हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले के निगुलसरी हादसे में मलबे में दबे लोगों को खोजना जिला प्रशासन के लिए चुनौती बना हुआ है। बार बार पहाड़ी से पत्थर गिर रहे हैं। मलबे में 16 के करीब लोगों के दबे होने की आशंका है। बचाव दल को जो है मलबे में दबे लोगों को तलाशने में मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। अब प्रशासन और पुलिस ने मलबे में दबे लोगों को निकालने के लिए नया प्लान तैयार किया है। शिमला से तीन स्निफर कुत्ते मंगवाए गए हैं। अगली न्यूज़ आपकी हिमाचल पर्यावरणविद बोले भू भूक्षरण को प्राकृतिक आपदा कहना सच्चाई से मुंह मोड़ना। तो हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी क्षेत्रों किन्नौर, मंडी, सिरमौर, चंबा और लाहौल स्पीति में बार बार होने वाले भूक्षरण को प्राकृतिक आपदा कहना सच्चाई से मुंह मोड़ना है। दरअसल इन हादसों में होने वाली मौतें जो है आधुनिक विकास के नाम पर दी जाने वाले किसी नरबलि से कम नहीं हैं।
अगली न्यूज़ आपके सामने, रक्षाबंधन 2021 भाइयों की कलाई पर इस बार बहनें बांधेंगी बाँस की बनी राखी। तो इस रक्षाबंधन भाइयों बहनें जो है भाइयों की कलाई पर बाँस से बनी इको फ्रेंडली राखियाँ बांधेंगी। ऊना जिले में विभिन्न स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं ने बाँस से बनी राखियाँ तैयार की हैं। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल में 18 अगस्त तक मौसम खराब, शनिवार को 10 जिलों के लिए जो है भारी बारिश का अलर्ट। तो हिमाचल प्रदेश में शुक्र का शुक्रवार को भी बारिश के आसार हैं। शनिवार को 10 मैदानी और मध्य पर्वतीय जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। 18 अगस्त तक पूरे प्रदेश में मौसम खराब बने रहने का पूर्वानुमान है। अगली न्यूज़ आपकी, कोरोना हिमाचल में तीन संक्रमितों की मौत, 316 की रिपोर्ट पॉजिटिव। तो हिमाचल में कोरोना वायरस फिर से पाँव पसारता जा रहा है। गुरुवार को प्रदेश में तीन कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत हुई है। बिलासपुर में बानवे वर्षीय, जिला कांगड़ा में पचहत्तर वर्षीय और अस्सी वर्षीय संक्रमित महिला ने दम तोड़ा। उधर प्रदेश में कोरोना के तीन सौ सोलह नए मामले आए हैं। बीते 24 घंटों के दौरान प्रदेश में दो सौ उनतालीस मरीज जो है ठीक भी हुए हैं। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा दो लाख नौ हज़ार तीन सौ चौंतालीस पहुँच गया है। इनमें से दो लाख तीन हज़ार एक सौ बत्तीस संक्रमित ठीक हो चुके हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने कि विधानसभा सत्र केंद्र को भेजा जाएगा आशा वर्करों के मानदेय बढ़ाने का प्रस्ताव। तो हिमाचल में आशा वर्करों का मानदेय बढ़ाने का प्रस्ताव जो है वो केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल ने यह जानकारी विधानसभा सदन में दी। अगली न्यूज़ आपके सामने, कर्मचारी चयन आयोग छः पोस्ट कोड की मूल्यांकन परीक्षाओं का शेड्यूल जारी। तो आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर ने बताया कि प्रत्येक अभ्यर्थी को मूल्यांकन परीक्षा के दौरान संबंधित प्रमाण पत्र और उनकी दो दो स्वयं सत्यापित प्रतियां आनी लानी जो है अनिवार्य होंगी। अगली न्यूज़ आपकी शिमला से कि औद्योगिक निवेश और विस्तार के 19 प्रस्ताव मंजूर, 5107 को मिलेंगे रोजगार के अवसर। तो हिमाचल प्रदेश में औद्योगिक निवेश और विस्तार के 19 प्रस्तावों को मंजूरी मिल गई है। गुरुवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में हुई राज्य एकल खिड़की स्वीकृति एवं अनुश्रवण प्राधिकरण की अठारहवीं बैठक में इन प्रस्तावों को स्वीकृत किया गया। अगली न्यूज़ आपकी किन्नौर निगुलसरी हादसा, मृतकों के आश्रितों को पाँच पाँच लाख, घायलों को पचास हजार रुपये देगी सरकार। तो मुख्यमंत्री ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भावानगर पहुंचकर घायलों का कुशलक्षेम भी पूछा और चिकित्सा अधिकारियों को बेहतर उपचार सुविधा प्रदान करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार इस हादसे में जान गंवाने वालों के लोगों के जो है परिजनों को चार चार लाख रुपए और गंभीर रूप से घायल लोगों को पचास पचास हज़ार रुपये प्रदान करेगी। अगली न्यूज़ आपकी, शिक्षा विभाग कॉलेजों को इकतीस अगस्त तक जो है कर पूरी करनी होगी दाखिले की प्रक्रिया। तो कॉलेजों में प्रमोट होने के बाद द्वितीय और तृतीय वर्ष की छात्रों की कक्षाओं को पूर्व निर्धारित 16 अगस्त से शुरू किया जाएगा, लेकिन संक्रमण के खतरे को देखते हुए और छात्रों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ऑनलाइन ही शुरू किया जाएगा। अगली न्यूज़ आपकी कि मां चिंतपूर्णी के मेलों पर फिर विचार करे सरकार, हाईकोर्ट ने कोरोना फैलने की जताई आशंका। अगली न्यूज़ आपकी कि टूटते पहाड़ों के पीछे भूगर्भीय दोष, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट बड़ा खुलासा। अगली न्यूज़ आपकी कि कॉलेज नहीं आएँगे छात्र, केस बढ़ते देख शिक्षा विभाग ने लिया फैसला, ऑनलाइन ही होगी पढ़ाई। तो प्रदेश के डिग्री कॉलेजों में 16 अगस्त से छात्रों की फिजिकल कक्षाएँ जो है नहीं लगेंगी, यानी कि कोविड की मार इस साल भी कॉलेजों कॉलेज छात्रों पर पड़ेगी। अगली न्यूज़ आपकी, पासिंग को बहस ना होती तो बच जाती कई जिंदगियाँ, निगुलसरी हादसे से पहले आगे निकलने की दौड़ में उलझे थे दो वाहन चालक। अगली न्यूज़ आपकी कि बढ़ी पगार और को और कितना इंतजार, आशा वर्कर की सैलरी को लेकर बरसे विधायक राकेश सिंघा। अगली न्यूज़ आपके सामने कि सरकार के चार वर्ष पूरे होने पर राज्यपाल को पहली चार्जशीट सौंपेंगे कांग्रेस धर्माणी। अगली न्यूज़ आपकी, यूपा यूपी के युवक ने जो है किराए के कमरे में उठाया खौफनाक कदम, पुलिस जाँच में जुटी। तो घुमारवीं बिलासपुर से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी, कुलदीप राठौर ने साधा निशाना, बोले प्रदेश बोले प्रदेश सरकार व आपदा प्रबंधन के बीच नहीं कोई तालमेल। अगली न्यूज़ आपके सामने कि सड़क दुर्घटना में घायल पीजीआई महिला की जो है पीजीआई में मौत। कांगड़ा से न्यूज़ है कि भवारना पुलिस थाना के अंतर्गत दो दिन पूर्व एक सड़क दुर्घटना में घायल महिला की मौत हो गई। अगली न्यूज़ आपकी कि तेरह अगस्त से ऊना के सभी प्रवेश द्वार बढ़ाएँगी पर बढ़ जाएगी पाबंदियाँ। तो दोस्तों ये थी आज तेरह अगस्त 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है बीस सबसे बड़ी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।